His five volume duly arrived on his table. पांच वॉल्यूम की जो किताब थी वो उनकी टेबल पे आ गई लाइब्रेरी के रीडिंग रूम में। पांच वॉल्यूम मतलब पांच भागों में वो किताब थी। पांच भाग क्यों बनते हैं? वॉल्यूम जब बहुत बड़ी हो जाती है तो उसको किसी आधार पर किताबों को बांट दिया जाता है टुकड़ों में। तो वो किताब इतनी बड़ी थी कि पांच भाग थे उसके, पांचों भाग उनकी टेबल पे आ गए। He started from the beginning और उन्होंने वॉल्यूम वन से पहले पन्ने से पढ़ना शुरू किया। Volume one took the history up to the period of Ashoka. Volume one Ashoka पे ख़त्म हो गया। अशोका का काल कब ख़त्म होता है? अंदाज से तीन सौ पचास साठ बीसी, उस समय उनका काल ख़त्म हो गया। उसके बाद वॉल्यूम टू समुद्रगुप्ता। समुद्रगुप्त का काल अशोका के बाद 500-600 वर्ष बाद ख़त्म होता है। तो मतलब 300 बीसी से अब 300 एडी पे आ गए। 300 एडी में दूसरी किताब खत्म हो जाती है, दूसरा volume. Volume three up to Mohammad Ghori. Mohammad Ghori कब था? लगभग 1000 एडी में। एडी का अर्थ क्या होता है? अन्ना डोमिनी, अर्थात after the birth of Christ. और बीसी का मतलब बिफोर क्राइस्ट, क्राइस्ट के जन्म के पहले का काल और क्राइस्ट के जन्म के बाद का काल। आज हम क्राइस्ट के जन्म के बाद के काल में रह, रह रहे हैं और क्राइस्ट के जन्म को कितने साल हो गए हैं? 2022 वर्ष हो गए हैं, 2022। तो अशोक तक का पहला वॉल्यूम था, अशोक से समुद्रगुप्त दूसरा वॉल्यूम, समुद्रगुप्त से गौरी तीसरा वॉल्यूम, गौरी 1000 एडी तक का उसका काल है, समझ लीजिए। वैसे तो एक हज़ार इक्यानवे, नौ सौ इक्यानवे उसका मानते हैं, लेकिन यहाँ एक हज़ार आप समझ लीजिए गौरी। और अब यहाँ पर 1000 एडी के बाद चौथा वॉल्यूम जो है वो 1000 से शुरू होकर औरंगजेब तक, अर्थात 1707, 1000 से 1707 एडी तक का चार वॉल्यूम खत्म हो गया। 1707 से शुरू होता है पांचवा वॉल्यूम। 1707 तक up to this period history was as he knew it. वो पढ़ते चले जा रहे थे और जैसा उन्हें मालूम था हिस्ट्री वैसी ही लिखी हुई थी।
अशोक के पहले की हिस्ट्री से लेकर औरंगज़ेब तक की हिस्ट्री वैसे ही चल रही थी जैसा उन्हें मालूम था। The change evidently had occurred in the last volume. Change मतलब बदलाव, एविडेंटली मतलब जैसा प्रथम दृष्टि से दिखाई दे रहा था, जैसा दिखाई दे रहा था। एविडेंट मतलब दिखाई देना, उसी से बना है एविडेंस मतलब प्रूफ, एविडेंट मतलब दिखाई देना। It is evident that you have hurt yourself, वो साफ दिखाई दे रहा है कि तुमने अपने को चोट पहुंचाई है, कहीं गिरे हो। From the condition of the scooter it is evident that scooter met with an accident. Scooter को देखकर साफ लग रहा है कि ये स्कूटर के साथ कुछ दुर्घटना हुई है। एविडेंट स्पष्ट दिखाई देना। सो एविडेंटली, अब यहाँ पर साफ बोलते हैं the change evidently had occurred. To occur माने घटित होना, ऑकरेंस माने घटना, टू अकर माने घटित होना। The battle of Panipat occurred in 1526, 1556 and 1761. Battle of Panipat occurred, घटित होना। तो नार्लीकर इस कहानी को बताते हुए कहते हैं कि एक गायतोंडे सोचते हैं पढ़ते हुए कि अरे ये पांचवें वॉल्यूम में कुछ बदलाव है, कुछ अलग घटित हुआ है। The change had occurred evidently in the last volume. चौथे वॉल्यूम तक तो पूरी इतिहास वैसे ही लग रहा है जैसा मैं जानता हूँ, पर ये पांचवें वॉल्यूम में इतिहास कुछ बदला लग रहा है। और पांचवें वॉल्यूम का इतिहास कब शुरू होता है? औरंगजेब के बाद का, मतलब अंग्रेजों के काल का भी इतिहास उसमें था। Reading volume 5 from both ends inward. अब चूंकि समय निकला जा रहा था और उनको बदलाव लग रहा था, इन्होंने पांचवा वॉल्यूम पढ़ना शुरू किया इनवर्ड, दोनों हाथ से। यहाँ से भी पन्ना पलट रहे थे, यहाँ से भी पन्ना पलटते जा रहे थे, यहाँ से पन्ना उल्टा पलट रहे थे, यहाँ से भी पन्ना ऐसा पलट रहे थे। तो ऐसा पन्ना पलटते पलटते Gangadhar Pant Gaitonde finally converged on the present moment, precise moment. Precise मतलब बिल्कुल उसी जगह पर जहां वो पहुंचना चाहते थे, प्रिसाइज बिल्कुल स्पष्ट उसी जगह पर। दोनों हाथ से वो पन्ने पलट रहे थे और पन्ना पलटते पलटते वो उसी जगह पर पहुंच गए where history had taken a different turn, जहां इतिहास ने एक नया मोड़ लिया था, उस जगह वो पहुंच गया। Where history had taken a different turn.
ये वो क्षण था, it was this point that Gangadhar Pant Gaitonde had been looking for. पन्ना पलट, सोचिए उनका रोमांच, सोचिए वो कितने आ, तनाव में आगे होंगे, कितना उत्साह या कौतूहल आया होगा जब वो पन्ना पलटते जा रहे हैं और देख रहे हैं इतिहास कहाँ बदला होगा, और अंत में उनके दोनों हाथ उस पन्ने पे पहुँचते हैं where history had converged. Gangadhar finally converged on the precise moment. Precise moment मतलब बिल्कुल इसी जगह पर। मोमेंट माने क्षण, कन्वर्ज करना मतलब मिल जाना, कन्वर्जेंस जहाँ पे मिलन हो, डाइवर्जेंट जहाँ पे विरोध हो। कौन? कन्वेक्स लेंस, कन्वर्जिंग रेज, आप फिजिक्स में पढ़ते होंगे कन्वर्जिंग रेज, जहाँ पर वो पॉइंट जहाँ पर सब रेज कन्वर्ज करती हैं, एक जगह आके मिलती हैं। तो ये कन्वर्ज, क्या कन्वर्ज हुआ? दोनों हाथ जहाँ पे आके मिले, या इतिहास यहाँ से उल्टा पढ़ रहे थे, यहाँ पर इंग्लैंड का इतिहास अठारह से पढ़ते जा रहे थे और यहाँ पे 1707 से पढ़ते जा रहे थे। अठारह से अठारह सौ छप्पन, पचपन, छप्पन ऐसा आते हैं, और यहाँ पे 1707 से 1708, 9, 10 और अंत में यहाँ कहीं पर आकर कन्वर्ज होता है इतिहास। So he converged on the precise moment where history had taken a different turn. और फिर उनको लगता है लो मैं उस जगह पहुंच गया जहां पर इतिहास बदला है। वो तो बिंदु की खोज में थे कि ये इतिहास बदल कहाँ से गया। मैं तो पढ़ा हूँ कि अब्दाली जीता, मराठा हार गया, लेकिन मेरे दिमाग में शंका कहाँ से पैदा हुई कि मराठा जीते हैं और अब्दाली हारा है। वो शंका का हल करने के लिए वो ये सब कर रहे थे, धमा चौकड़ी कर रहे थे, परेशान हो रहे थे। और ये सब सपनों में, ये सब सपनों में परेशानी हो रही है। वास्तव में तो वो कोमा में पड़े हुए हैं, शांत निष्ठल पड़े हुए हैं, लेकिन दिमाग चल रहा है, ट्रेन की स्पीड के साथ चला और अब वो लाइब्रेरी में चल रहा है उनका दिमाग, और वो उस जगह पहुंच गए जहां पे उनको लगता है अरे मैं उस बिंदु पे आ गया हूं जहां पे इतिहास बदल गया था। That page in the book described the battle of Panipat. और वो जो हाथ जहाँ दोनों हाथ उनका जिस पन्ने पे पहुंचा वो पन्ना था 1761 का।
जिसमें बैटल ऑफ पानीपत का विवरण दिया हुआ है। Describe the battle of Panipat and it mention that the Marathas won it handsomely. और उसमें तो दिख रहा है, लिखा हुआ है कि मराठा जीत गए और हैंडसमली जीते। हैंडसम, हैंडसम मतलब बहुत स्मार्टली, बहुत बड़े मार्जिन के साथ। यहाँ देखिए हैंडसमली मतलब बड़े मार्जिन के साथ, बड़े अंतर के साथ, बहुत शानदार तरीके से जीते। लेकिन वैसे हैंडसम का मतलब क्या होता है? हैंडसम का हम लोग सब जानते हैं, हैंडसम मतलब वेरी स्मार्ट, दिखने में स्मार्ट। एक चीज मैं और बता दूं, हैंडसम का अर्थ होता है स्मार्ट, दिखने में। सामान्यतः हम लोग ये शब्द लड़कों के लिए उपयोग करते हैं, पर आपको जानना चाहिए कि हैंडसम शब्द का उपयोग लड़कियों के लिए भी उतना ही उचित है जितना लड़कियों के लिए। She is a handsome girl is correct English, remember. So handsome is both masculine and feminine, right? यहाँ पर अब हैंडसमली मतलब बहुत अच्छे तरीके से, यहाँ पर इस कॉन्टेक्स्ट में इस शब्द का अर्थ क्या हो गया? अच्छे तरीके से। सो, वो जब पढ़ रहे हैं तो इस पन्ने में दिखता है कि अरे लड़ाई में तो मराठा जीते और वो भी हैंडसमली जीते। Abdali was routed. To rout मतलब बुरी तरह कुचल देना। Rout, R O U T, routed, route नहीं है, उसी से बना है रूट, पर वो अलग शब्द है। R O U T E है वो। रूट मतलब रास्ता, मार्ग, और यहाँ राउट मतलब बुरी तरह कुचल देना, बर्बाद कर देना, तो तहस नहस कर देना, पूरी तरह बर्बाद कर देना, तहस नहस करना। इस किताब में तो लिखा हुआ है अब्दाली वाज राउटेड, उसे तो बुरी तरह तहस नहस कर दिया गया, बर्बाद कर दिया गया, उसे पूरी तरह कुचल दिया गया। And he was chased back to Kabul by the triumphant Maratha army. Chase करना मतलब पीछा करना, chase, C H A S E. और उसे तो मराठाओं ने काबुल तक उसका पीछा किया, दौड़ा दौड़ा के उसको भगाया। काबुल मतलब कहाँ और पानीपत कहाँ? पानीपत हरियाणा में। काबुल तक उसको दौड़ाया गया, ऐसा इस किताब में लिखा है, बड़ा आश्चर्य हो रहा है। He was chased back, उसे पीछा करते करते उसे वापस काबुल तक खदेड़ दिया गया। By the triumphant Maratha army. Triumph, to triumph माने विजय पाना। He triumphed over his will, उसने अपनी इच्छा के ऊपर विजय पाई।
कई बार तीव्र इच्छा होती है कुछ गलत काम करने की, कई बार तीव्र इच्छा होती है आ, कई लोगों की आ, नशे में जाने की, लेकिन will power से वो अपने इस इच्छा के ऊपर ट्रायम्फ कर जाते हैं, विजयी पा लेते हैं। अच्छे लोग वही हैं जो अपनी तीव्र ऐसी इच्छाओं को दबा के रखते हैं, इसके ऊपर ट्रायम्फ करते हैं। उच्चारण देखिए, T R I U M P H, triumphant मतलब विजयी, ट्रायम्फ यानी विजय, ट्रायम्फेंट यानी विजयी। ट्रायम्फेंट मराठा आर्मी, विजयी मराठा आर्मी ने तो उसे काबुल तक खदेड़ा, वापस खदेड़ा। और उस आर्मी का नेतृत्व कौन कर रहे थे? Sadashivrao Bhau and his nephew the young Vishwas Rao. उस फौज का नेतृत्व कर रहे थे सदाशिवराव भाऊ और उनके नेफ्यू भतीजे, जिसका नाम था विश्वास राव। मैं क्या पढ़ रहा हूं, ऐसा अब ये सोचने लगे। कौन? Pant Gaitonde ji. The book did not go into a blow by blow account of battle itself. ये किताब जो है इसमें ब्लो बाय ब्लो अकाउंट नहीं था। शुरू में ही आपके इस अध्याय के शुरू में ये शब्द दिया हुआ है ब्लो बाय ब्लो अकाउंट, और कहा है कि infer the meaning in the context. यहां क्या मीनिंग है? Blow by blow account, account मतलब हिसाब, यहां कुछ और अर्थ है, यहां डिटेल्स है। ब्लो बाय ब्लो मतलब क्रमबद्ध, एक के बाद एक, हर एक चीज का इसमें डिटेल दिया हुआ है। तो पर यह किताब में the book did not go into a blow by blow account of the battle itself. लड़ाई के बारे में इस किताब में एक के बाद एक घटना का विवरण नहीं था लड़ाई के बारे में। The book did not go, कौन से बुक? जिसको लेकर वॉल्यूम फाइव को लेकर, जिसको गायतोंडे जी एक हाथ से यहाँ और दूसरे हाथ से यहाँ पन्ने पलटते जा रहे थे और जहाँ कन्वर्ज हुए, जिसमें 1761 में थर्ड बैटल ऑफ पानीपत के बारे में उनको लिखा मिला और उन्होंने देखा कि अरे इसमें तो मराठा जीते हैं, अब्दाली को चेस कर दिया गया। जब वो और गहराई से इस किताब को पढ़ने की कोशिश की उन पन्नों को, तो उन्होंने देखा उन पन्नों में लड़ाई का विस्तृत विवरण नहीं दिया हुआ है। ब्लो बाय ब्लो अकाउंट मतलब विस्तृत विवरण होना, क्रमबद्ध विवरण होना, वो उसमें नहीं था। Rather, it elaborated in details its consequences for the power struggle in India. Rather मतलब बल्कि। इस किताब में विस्तृत विवरण लड़ाई का नहीं था, बल्कि इस किताब में कॉन्सिक्वेंसेस, परिणाम, इस लड़ाई के जो परिणाम थे उसका भारत के पावर स्ट्रगल में क्या असर पड़ा ये दिया हुआ। अर्थात परिणामों का ज़्यादा जिक्र है, लड़ाई का इस किताब में कम जिक्र है। पावर स्ट्रगल मतलब शक्ति के लिए, सर्वे सर्वा बनने के लिए भारत में, अपना वर्चस्व बनाने के लिए भारत में जो विभिन्न दल थे, अफगानों का दल, राजपूतों का दल, दक्षिण भारतीय लोगों का दल, मराठाओं का दल, इनके बीच में जो खींचतान चल रही थी, पावर स्ट्रगल मतलब खींचतान, सत्ता की खींचतान, उसके परिणामों पर ज़्यादा इस पुस्तक में लिखा गया था। लड़ाई के बारे में कोई विस्तृत विवरण नहीं था। Gangadhar Pant read through the account avidly. To read through मतलब एक एक करके पढ़ डालना। टू रीड मतलब क्या होता? पढ़ना, सामान्य पढ़ना, और रीड थ्रू मतलब बारीकी से पढ़ना, हर पन्ने को पलटना। I have read through the book so you can take it back. मैंने ये किताब विस्तार से अच्छी तरह पढ़ ली है तो इसलिए तुम ले जाओ। I have read the book so you can take it back. इसका मतलब मैंने किताब पढ़ ली है, सामान्य तरीके से पढ़ी है। रीड थ्रू मतलब पन्ने बाय पन्ने। And I have studied the book मतलब मैंने गहरा अध्ययन किया है। तीनों में अंतर देखिए, to read the book, to read through the book and to study the book, तीनों में अंतर है। सामान्य भाषा में हम लोग तीनों को एक ही समझते हैं, पर इनके आ, अर्थों में अंतर है। तो यहाँ I have he read through the book, उन्होंने पन्ने बाद दर पन्ने उसको पढ़ा। और रादर मतलब मैंने बताया है बल्कि Gangadhar Pant read through the book and account avidly. Avid मतलब बड़े तन्मयता के साथ। I am a avid reader, मैं बहुत तन्मयता के साथ पढ़ता हूँ, पूरा रम गया मैं, पूरे ध्यान से, पूरी लगन से। I am an avid reader, A V I D. So he read it avidly, बड़ी बारीकी से उन्होंने पढ़ा। अकाउंट मतलब घटनाक्रम, अकाउंट मतलब हिसाब नहीं यहाँ पर, इस कॉन्टेक्स्ट में अकाउंट का अर्थ है घटनाक्रम। तो गंगाधर गायतोंडे जी ने इस किताब के में जो बैटल ऑफ पानीपत का जो विवरण था उसको बड़े आ, बड़े तन्मयता से पढ़ा, पूरे रम गए, लगन से पढ़ा। The style of writing was unmistakably his. और जिस तरीके से वो किताब लिखी हुई थी, अनमिस्टेकेबली, बिना किसी शंका के, उनकी थी। लिखने की जो शैली थी, लिखने का जो तरीका था, वो बिल्कुल गायतोंडे जैसा ही था। The style of writing was unmistakably, बिना किसी शंका के, विदाउट डाउट। अनमिस्टेकेबली मतलब कोई गलती नहीं सोचने में कि ये उनकी थी। Yet he was reading the account for the first time. ये लिखने की स्टाइल तो उनकी थी, यट मतलब फिर भी, परहैप्स मतलब शायद, रादर मतलब बल्कि। Yet he was reading the account for the first time, लेकिन वो पहली बार, फिर भी वो पहली बार उसको पढ़ रहे थे, विस्तृत विवरण को पहली बार पढ़ रहे थे। स्टाइल तो उन्हीं की थी, लिखने की शैली उन्हीं की थी, इसमें कोई शंका नहीं। लेकिन वो किताब को ऐसा लग रहा था मानो he was reading the account for the first time, मानो पहली बार पढ़ रहा इतने गौर से, इतने तन्मयता से वो ध्यान मग्न होकर उस किताब के पन्नों को पढ़ रहे थे जिसमें बैटल ऑफ पानीपत के परिणामों का विस्तृत विवरण दिया था। दुर्भाग्य से उसमें लड़ाई का विस्तृत विवरण नहीं था। सेल्फ सफिशिएंट मतलब स्वावलंबी। You must be self sufficient in life. अपने जीवन में तुम्हें स्वावलंबी बनना चाहिए। I have enough food in my house, enough vegetables in my house for the next one month during lockdown. I am self sufficient in this matter. इस मामले में मैं स्वावलंबी हूँ, अभी किसी पे निर्भर नहीं होऊंगा। मैंने पर्याप्त अनाज और राशन इकट्ठा कर लिया है। So each of you must be self-sufficient in life. Each of you must have self-sufficient, uh, things in life. Next is Atma Samman, self-respect. Very common word. We all have self-respect, even a beggar. Even a beggar has a self-respect. Beggar मतलब भिखारी। भिखारी का भी आत्मसम्मान होता है। कभी आप देखिए भिखारी को थोड़ा सा परेशान करने की कोशिश करिए, उसको पैसा आगे बढ़ा के वाप मत दीजिए, वापस लीजिए, तुरंत भिखारी आपको रिएक्ट करेगा, गुस्सा दिखाएगा, क्योंकि उसके आत्मसम्मान को, उसके सेल्फ रिस्पेक्ट को आपने हर्ट किया। So self respect, please never hurt self respect of any individual. We should never hurt, H U R T, self respect of any individual. Witness मतलब गवाह।
We all are witness to the great changes taking place in this century. We all are witness to the great changes that are taking place in this century. इस शताब्दी में जो भी बड़े बड़े बदलाव आ रहे हैं उसके हम सब गवाह हैं। मिली, मिली शब्द मतलब भगदड़, मैंने बताया, हलचल, बहुत disorderly movement is melee. In the melee I lost my cycle. उस भगदड़ में मैंने अपनी साइकिल खो दी। साइकिल लेके मैं जा रहा था, अचानक भगदड़ मची। और normally many of us lose our relatives when they go to some religious places far away in the mountains and lose their life in the melee. We often hear of people losing their life in, uh, in, in melee at the religious places. बहुत बार हमने सुना है कि धार्मिक स्थलों में भगदड़ मचने से कई श्रद्धालुओं की मौत हो जाती। कुंभ मेले में कई बार ऐसे हादसे हुए हैं। केदारनाथ बद्रीनाथ की यात्राओं के दौरान कई बार ऐसे हादसे हुए हैं जब भगदड़ मची है और कई लोग पैर के नीचे दब के मर गए। That is melee. To shove मतलब धकेलना, डाल देना। He shoved papers into his pocket. ऐसा खींचा उसने और कागजों को अपनी जेब में डाल दिया। किसने? प्रोफेसर गायतोंडे ने। He shoved the papers and put them into his pocket. Doctored account मतलब बिगाड़ कर, कुछ बदल कर। डॉक्टर करना मतलब एक तो डॉक्टर आप जानते हैं और एक दूसरा डॉक्टर टू डॉक्टर मतलब कुछ छेड़छाड़ करना, कुछ बिगाड़ देना। You have doctored this letter. मैंने लेटर टाइप किया था कंप्यूटर में, उसको सेव नहीं किया, but somebody came, somebody has doctored my letter in the computer. किसी ने मेरे पत्र के साथ छेड़खानी की है, बदल दिया है उसको और बदमाशी कर रहा है। टू वैकेट मीन्स खाली करना। I have asked my tenant to vacate my house. Tenant मतलब किराएदार। I have asked my tenant to vacate my house. मैंने अपने किराएदार को मकान खाली करने के लिए किया, कहा है।
It it is better to vacate this chair than to remain seated. बेहतर होगा मैं इस कुर्सी को खाली कर दूं बजाय इसमें बैठे रहने के, क्योंकि बैठे रहूंगा तो बाद में आके शायद वही हाल होगा जो गायतोंडे जी के साथ जनता ने किया था। तो it is better to vacate the chair than to remain seated. I have vacated the quarter, मैंने मकान खाली कर दिया है। तो this is vacate. And then next word is hostile. Hostile माने विरोधी, तीव्र विरोधी, उग्र विरोधी, वो हॉस्टाइल कहलाता है। My relations with him are rather hostile. उससे मेरे संबंध जो हैं वो बड़े विरोधी हैं और थोड़े ज़्यादा ही विरोधी हैं। Pakistan and India have hostile relations, not friendly relations. So hostile. To swarm मतलब एक साथ आगे बढ़ना, मैंने बताया इकट्ठा हो जाना, भीड़ लगाना। People swarmed round the collector when collector came to the field. जब कलेक्टर किसी जगह आए तो वहाँ की जनता ने उनको घेर लिया, चारों तरफ उनके खड़े हो गए। घेरने का मतलब चारों तरफ उनके खड़े हो गए, तो दे स्वार्म्ड अराउंड हिम और आगे बढ़े।